Hello friends, this is Rahul. Welcome back to CADstylers SolidWorks tutorial series. So friends, आज की इस वीडियो में बात करेंगे इस मॉडल की। इस मॉडल में ज़्यादा कुछ डिफिकल्टी नहीं है, बट इस मॉडल में ये जो रिब लगी हुई है इसमें स्टूडेंट्स को काफ़ी प्रॉब्लम आती है। सो, आज हम इस मॉडल में बनाएंगे और बताएंगे कि ये रिब किस तरह से लगेगी, ठीक है। सो, वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा और जो चैनल पे बिल्कुल नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे। सो, जो पार्ट है हमारे पास, इसकी डायमेंशंस हमारे पास इस तरह से दे रखी है। सो, ये हमारे पास साइड व्यू है, ये टॉप व्यू है और ये फ्रंट व्यू है। सो, यहाँ से मैक्सिमम पार्ट हम बनाएंगे। तो हमारे पास सबसे पहले है 68 18 का एक रेक्टेंगल है और उसके बाद यहाँ से हम एक लाइन लेंगे सिक्स की लेंथ से और 53 की लेंथ है यहाँ पे हाइट, और यहाँ से यहाँ तक ये लेंथ क्रिएट करेंगे और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हमें कितना दे रखा है 125, और जो बाकी स्केच बचेगा उसको हम क्या करेंगे 12 mm ऑफसेट करेंगे और यहाँ पे फिलेट भी दे देंगे 6 mm की। सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कंट्रोल एन करेंगे और हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले एक रेक्टेंगल बनाएंगे जिसकी डायमेंशन हमारे पास कितनी है 68 और हाइट इसकी कितनी है 18 mm। तो यहाँ से हम एक लाइन लेंगे इस तरह से और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हमारे पास कितना होगा 6 mm, और यहाँ से यहाँ तक की हाइट जो वो कितनी दे रखी है हमें 53 दे रखी है इस तरह से। क्लियर है। और ये जो लेंथ है हमारे पास यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस में कितना दे रखा है 125। सो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस में कितना दे रखा है 125। सो यहाँ से अभी हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे 18 mm का हमें रेडियस भी दे रखा है तो फिलेट लगा लेंगे। यहाँ पे रेडियस हमारे पास कितना आ जाएगा 18 mm का, ओके कर लेंगे और ये सारे स्केच को हम ऑफसेट कर लेंगे 12 mm। सो ये इस तरह से ऑफसेट हो जाएगा। ना इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, एक फिलेट हमारे पास अंदर वाली साइड दे रखी है, देखिए एक ही डायरेक्शन में दोनों फिलेट है और सेम रेडियस है दोनों का। सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये वाली फिलेट को लगा लेंगे, रेडियस कितना आ रहा है 6 और यहाँ से यहाँ तक। सो ये वाली फिलेट को भी लगा लेंगे। अगर ये वाली फिलेट नहीं लग रही है आपसे तो आप इसको 3D में भी फिलेट क्रिएट कर सकते हैं। सो जब हम इसको एक्सट्रूड करेंगे तो यहाँ पे हम फिलेट लगा सकते हैं इसकी। सो यहाँ से हम इसको एक्सटेंड कर देंगे, ट्रिम कर देंगे इस तरह से।
और अब ये हमारे पास जो है पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ से हम इसको ज्वाइन कर देंगे। क्लियर है? तो अब इसको हम क्लोज करेंगे और यहाँ से एक्सट्रूड कर देंगे। तो एक्सट्रूड कितना करेंगे, यहाँ पे वैल्यू दे रखी है 92 और यहाँ पे भी वैल्यू दे रखी है 92, तो इसको हम एक्सट्रूड करेंगे 92 mm और वो भी मिड प्लेन से, इस तरह से। सो वैल्यू कितनी आएगी, 92। ओके कर देंगे। सो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, देखिए टॉप प्लेन से हमारे पास ये दो सर्कल आ रहे हैं। इन दो सर्कल को हम बनाने के बाद इसको इस तरह से एक्सट्रूड कर लेंगे। सो यहाँ पे टोटल जो हमारे पास हाइट है वो कितनी है, 55 mm इसको एक्सट्रूड किया है और 6 mm डाउन से एक्सट्रूड किया है। तो इसको हम इस प्लेन पे बना लेंगे और यहाँ से नॉर्मल कर लेंगे। दो सर्कल है हमारे पास, एक 40 का और एक 80 का, बिल्कुल सेंटर से बनेगा। सो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, 80 का, और यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, 40 का एक सर्कल। क्लियर है? सो अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको एक्सट्रूड करेंगे, स्केच को सिलेक्ट करेंगे, एक्सट्रूड करेंगे और इसको हम टोटल हाइट कितनी देंगे, 55, बट हमें ये यहाँ से 6 mm डाउन रखना है, तो इसको ऑफसेट देंगे हम। ऑफसेट कितना देंगे, स्केच हमारा यहाँ पे है तो 12 mm का ये हाइट है और 6 mm डाउन करेंगे तो टोटल 18 mm इसको ऑफसेट करेंगे इस तरह से। इसकी डायरेक्शन चेंज कर देंगे और टोटल हाइट हम कितनी देंगे, 55। ओके कर देंगे तो हमारे पास ये बन जाएगा। और इसको स्प्लिट करेंगे, स्केच, एक्सट्रूड कट, और अब की बार कंट्यूर कौन सा आएगा हमारे पास, ये वाला जो स्केच आ रहा है ये हमारा कंट्यूर होगा, थ्रू ऑल बोथ साइड कर देंगे, ओके कर देंगे। तो इस तरह से हमारे पास ये भी कंप्लीट हो जाएगा। सो इसके बाद क्या करेंगे अभी हम, यहाँ पे दो सर्कल दे रखे हैं, इन दोनों सर्कल को बना के एक्सट्रूड कट करेंगे, इस तरह के होल बनाएंगे। तो सर्कल का जो डाया हमारे पास दे रखा है वो 16 दे रखा है, 28 यहाँ से है, 20 यहाँ से है। सो इस प्लेट पे बना लेंगे दो सर्कल। सो यहाँ से हमारे पास दे रखा है 28 का डिस्टेंस और यहाँ से हमें दे रखा है 20 का डिस्टेंस, और डाया हमारे पास जो है वो कितना है, 16। तो इसको सेंटर लाइन से मिरर कर लेंगे।
Okay and then close, और इसे हम एक्सट्रूड कट कर लेंगे। सो डायमेंशंस नीचे की तरफ जा रही हैं और थ्रू ऑल कट आ रहा है, तो यहाँ से इसको कट कर देंगे। ना इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, फ्रंट प्लेन पे देखिए स्केच क्रिएट करेंगे रिब के लिए। तो यहाँ से हम ये वाली प्रोफाइल बनाएंगे और किस तरह से बनाएंगे देखिए, यहाँ से 24 का डिस्टेंस दे रखा है और यहाँ से 42 की लेंथ दे रखी है। तो पहले तो हम इस तरह से बना लेते हैं, सो ध्यान से देखते रहिएगा। यहाँ से हमारे पास ये लेंथ आ जाएगी, यहाँ से हमारे पास ये लेंथ आ जाएगी। सो टोटल डिस्टेंस हमारे पास ये 24 है, इसकी, इसकी लेंथ कितनी आ जाएगी 42। और यहाँ से हम क्या करेंगे, ये लाइन को ज्वाइन कर देंगे और यहाँ से हम ट्रिम करेंगे। कन्वर्ट एंटिटीज, हमें ये वाली जो एज है हमें कन्वर्ट चाहिए। सो कन्वर्ट क्यों करेंगे यहाँ पे, क्योंकि हमें यहाँ पे भी फिलेट चाहिए। ये हमारे पास कितनी है 12 और ये हमारे पास है 42। क्लियर है? तो यहाँ पे हम सबसे पहले 12 का रेडियस ले लेते हैं, फिलेट ले लेते हैं इस तरह से, और इसके बाद हम 42 का रेडियस ले लेते हैं इस तरह से। क्लियर है? सो फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज ध्यान देनी है, जहां पे सभी स्टूडेंट्स गलती करते हैं वो ये है कि देखिए ये सारा का सारा स्केच जो है वो ओपन एरिया है, ठीक है ना। अगर आप इसको एक्सट्रूड करोगे तब भी नहीं एक्सट्रूड होगा। तो हमें यहाँ पे क्या करना है, स्केच को थोड़ा सा मूव करना है बॉडी के अंदर तक, ताकि ये इसके साथ ज्वाइन हो जाए प्रॉपर। अब ये स्केच जो है हमारा पूरा ऊपर तक जा रहा है, इस वजह से रिब क्या है एरर दे देता है हमेशा। तो यहाँ से आपने स्केच जो है वो ऊपर वाले फेस से क्लोज रखना है इस तरह से, ठीक है। सो इसको हम अभी यहाँ पे क्या करते हैं, क्लोज करते हैं एंड देन स्केच और देन इसके बाद रिब। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोफाइल आ रही है और जो ये आपके पास एरो आ रहा है मटेरियल साइड आ रहा है, सो यही हमें चाहिए। सो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू को डिफॉल्ट ही रख लेते हैं, टेन एम एम, ओके कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं। तो इस तरह से आपके पास ये जो रिब है ये आ रही है। अगर आपने इसको डिफाइन करना है या इसकी वैल्यू को चेंज करना है तो वैल्यू को चेंज भी कर सकते हैं। वैल्यू डजेंट मैटर, आपकी रिब जो है वो क्रिएट होनी चाहिए। लाइक 15 है, 20 है या कोई भी वैल्यू है, सो यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो। क्लियर है? सो एंड में अभी हमारे पास यहाँ पे फिलेट आएगी, एक फिलेट यहाँ पे भी लगा लेंगे, सिक्स एम एम की फिलेट थी, तो इस एज पे भी आपके पास एक फिलेट आ जाएगी और इस तरह से ये जो ऑब्जेक्ट है आपका कंप्लीट हो जाएगा। Okay so friends, I hope आपको ये ड्राइंग अच्छे से समझ में आ गई होगी और जो ये रिब का टास्क है आपका सॉल्व हो गया होगा। सो, इस तरह से आप इस मॉडल को बना सकते हैं। So keep practicing, keep learning. Thank you so much for watching this video. Thank you so much.